नमस्कार, मैं कुंदन आप सभी का साहित्य गंगा चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम चर्चा करेंगे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध Ashok Ke phool. यह एक व्यक्ति व्यंजक निबंध है और इसमें व्यक्ति व्यंजक निबंधों के सारे गुण मौजूद हैं। इस निबंध की हम लोग साहित्यिक समीक्षा करेंगे और साहित्यिक समीक्षा के ही क्रम में अगर हम सारांश छोड़ दें तो यह उचित नहीं होगा। अगर आप परीक्षार्थी हैं तो आपसे आग्रह होगा कि video को लास्ट तक एक बार अवश्य सुने। आपके सभी प्रश्नों का उत्तर इस video में समाहित है। समीक्षा में ऑलरेडी वह सारे प्रश्नों के उत्तर आ जाते हैं जो छोटे-छोटे लघुत्तरीय या अति लघुत्तरीय होते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं साहित्यिक समीक्षा की। सबसे पहले हम लोग इस निबंध के सार को देखते हैं, यानी सारांश को देखते हैं कि निबंध कहता क्या है, और फिर उसके बाद हम लोग उसकी भाषा शैली को देखेंगे। इस निबंध की शुरुआत में ही आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने Ashok Ke phool को लेकर के अपनी चिंता व्यक्त की है। उस हिसाब से अगर हम देखें पूरे निबंध को तो चार भागों में मैंने बांटा है कि इसमें द्विवेदी जी ने किन-किन तथ्यों का या किन-किन चीज़ों को लेकर के इसमें चर्चा किए हैं। वह चार तथ्य आपके सामने स्क्रीन पे भी मैंने लिख दिया है और इसी क्रम में हम लोग इन्हीं बिंदुओं को लेकर के इसके सारांश को देखते चलेंगे। पहला बिंदु है Ashok Ke phool और हजारी प्रसाद द्विवेदी की चिंता। आचार्य द्विवेदी जी Ashok Ke phool की चिंता करते हुए कहते हैं कि अशोक में फिर फूल आ गए हैं। बहुत सोच समझकर कंदर्प देवता ने लाखों मनोहर पुष्पों को छोड़कर सिर्फ पांच पुष्पों को ही अपने तुड़ीर में स्थान देने योग्य समझा था, जिसमें एक यह अशोक भी है। यहाँ पे पांच जो पुष्पों की चर्चा कर रहे हैं आचार्य, उन पांच पुष्पों के नाम कुछ इस प्रकार हैं। एक अरविंद, दूसरा आम, तीसरा नीलोत्पल, चौथा नौमलका और पांचवा आपका Ashok Ke phool. इसी में वह अपनी चिंता को लेकर के यह कहते हैं कि पुष्पित अशोक को देखकर मेरा मन उदास हो जाता है, इसलिए नहीं कि सुंदर वस्तुओं को हतभाग्य समझने में कोई विशेष रस मिलता है, यानी आनंद मिलता है। कुछ लोगों को मिलता है, वे बहुत दूरदर्शी होते हैं, जो भी सामने पड़ गया उसके जीवन के अंतिम मुहूर्त तक का हिसाब वे लगा लेते हैं। मेरी दृष्टि इतनी दूर तक नहीं जाती, फिर भी मेरा मन इस फूल को देखकर उदास हो जाता है। और अपनी चिंता के क्रम में ही इस निबंध के लास्ट में द्विवेदी जी कहते हैं, कालिदास इसका रस ले सके थे अपने ढंग से, मैं भी ले सकता हूँ अपने ढंग से, उदास होना बेकार है। आइए अब इसके दूसरे बिंदु भारतीय साहित्य में Ashok Ke phool को देखते हैं।
निबंध में आगे भारतीय साहित्य में Ashok Ke phool को लेकर के चर्चा करते हुए द्विवेदी जी कहते हैं कि कालिदास के काव्यों में यह जिस शोभा और सौकुमार्य का भार लेकर प्रवेश करता है वह पहले कहाँ था। उस प्रवेश में नववधु के गृह प्रवेश की भांति शोभा है, गरिमा है, पवित्रता है और सुकुमारता है। फिर एकाएक मुसलमानी सल्तनत की प्रतिष्ठा के साथ ही साथ यह मनोहर पुष्प साहित्य के सिंहासन से चुपचाप उतार दिया गया। नाम तो लोग बाद में भी लेते थे, पर उसी प्रकार जिस प्रकार बुद्ध विक्रमादित्य का। अशोक को जो सम्मान कालिदास से मिला वह अपूर्व था। मतलब इसके पहले उस तरह का सम्मान अशोक को साहित्य में कभी नहीं मिला। आगे वह इसी में कहते हैं, कंदर्प देवता के अन्य बाणों की कदर तो आज भी कवियों की दुनिया में ज्यों की त्यों है। कहने का मतलब यहाँ पे द्विवेदी जी का यह है कि कवि तो आज भी फूलों की उपमा अपने रचनाओं में डालते रहते हैं ताकि उसका सौंदर्य को बढ़ाया जाए, पर बाकी जगहों पे यह नहीं दिखाई देता है। अरविंद का भी एक फूल है। अरविंद को किसने भुलाया, आम कहाँ छोड़ा गया और नीलोत्पल की माया को कौन काट सका। नौमलिका की अवश्य ही अब विशेष पूछ नहीं, किंतु उसकी इससे अधिक कदर कभी भी नहीं थी। भुलाया गया है तो अशोक, और अपनी पीड़ा को वह यहाँ पे व्यक्त कर रहे हैं। फिर कहते हैं, जले पर नमक तो यह है कि एक तरंगायित पत्र वाले निफुले पेड़ को सारे उत्तर भाग में अशोक कहा जाने लगा, याद भी किया गया तो अपमान करके। फिर वो आगे चर्चा में कहते हैं, ईस्वी सन के आरंभ के आसपास अशोक का शानदार पुष्प भारतीय धर्म, साहित्य और शिल्प में अद्भुत महिमा के साथ आया था। कंदर्प यद्यपि काम देवता का नाम हो गया है, तथापि वह गंधर्व का ही पर्याय है। रविन्द्रनाथ ने इस भारतवर्ष को महामानव समुद्र कहा है। अशोक की भी अपनी स्मृति परंपरा है, आम की भी है, बकुल की भी है, चंपे की भी है, सब क्या हमें मालूम है। जितना मालूम है उसी का अर्थ क्या स्पष्ट हो सका। न जाने किस बुरे मुहूर्त में मनोजन्मा देवता ने शिव पर बाण फेंका था, शरीर जलकर राख हो गया। आगे वो पुष्पों का इतिहास का चर्चा करते हुए कहते हैं कि वामन पुराण की गवाही पर हमें मालूम है कि उनका रत्नमय धनुष टूटकर खंड खंड हो धरती पर गिर गया। जहां मूठ थी वह स्थान रुक्मणी से बना था, वह टूटकर धरती पे गिरा और चंपे का फूल बन गया।
हीरे का बना हुआ जो ना स्थान था वह टूटकर गिरा और मौलसरी के मनोहर पुष्पों में बदल गया। अच्छा ही हुआ। इंद्र नील मणियों का बना हुआ कोटि देश भी टूट गया और सुंदर पाटल पुष्पों में परिवर्तित हो गया। यह भी बुरा नहीं हुआ। लेकिन सबसे सुंदर बात यह हुई कि चंद्रकांत मणियों का बना हुआ मध्य देश टूटकर चमेली बन गया और विद्रुम की बनी निम्नतर कोटि बेला बन गई। स्वर्ग को जीतने वाला कठोर धनुष जो धरती पर गिरा तो कोमल फूल में बदल गया। स्वर्गीय वस्तुएं धरती से मिले बिना मनोहर नहीं होती। आगे इस वामन पुराण के कथा का रहस्य पर कहते हैं कि इसका रहस्य क्या है। यह क्या पुराणकार की सुकुमार कल्पना है या सचमुच ये फूल भारतीय संसार में गंधर्वों की देन है। एक निश्चित काल के पूर्व इन फूलों की चर्चा हमारे साहित्य में मिलती भी नहीं। सोम तो निश्चित रूप से गंधर्वों से खरीदा जाता था। ब्राह्मण ग्रंथों में यज्ञ की विधि में यह विधान सुरक्षित रखा गया है। फिर ब्राह्मण ग्रंथों, महाभारत और बौद्ध साहित्य में Ashok Ke phool की चर्चा करते हुए बताते हैं कि ब्राह्मण ग्रंथों में यक्षों और गंधर्वों के देवता कुबेर, सोम, अप्सराएं यद्यपि बाद के ब्राह्मण ग्रंथों में भी स्वीकृत हैं, तथापि पुराने साहित्य में आप देवता के रूप में ही मिलते हैं। बौद्ध साहित्य में तो बुद्ध देव को ये कई बार बाधा देते हुए बताए गए हैं। महाभारत में ऐसी अनेक कथाएं आती हैं जिनमें संतान आर्थिनी अर्थात संतान के लिए स्त्रियां वृक्षों के अपदेवता यक्षों के पास संतान कामिनी होकर जाया करती थी, यानी संतान की इच्छा लेकर के जाया करती थी। यक्ष और यक्षिणी साधारणतः विलासी और उर्वरताजनक देवता समझे जाते थे। कुबेर तो अक्षय निधि के अधीश्वर भी हैं। यक्षमा यानी टीबी की बीमारी के रोग के साथ ही इन लोगों का संबंध आज जोड़ा जाता है। भरहुत, बोधगया, सांची आदि में उत्कीर्ण मूर्तियों में संतान अर्थिनी स्त्रियों का यक्षों के सानिध्य के लिए वृक्षों के पास जाना अंकित है। इन वृक्षों के पास अंकित मूर्तियों की स्त्रियां प्रायः नग्न है, केवल कटी देश में एक चौड़ी मेखला पहने हैं। अशोक इन वृक्षों में सर्वाधिक रहस्यमय है। सुंदरियों के चरण ताड़न से उसमें दोहद का संचार होता है और परवर्ती धर्म ग्रंथों से यह भी पता चलता है कि चैत्र शुक्ल अष्टमी को व्रत करने और अशोक की आठ पत्तियों के भक्षण से स्त्री की संतान कामना फलवती होती है। आगे इसी में वह कहते हैं कि अशोक कल्प में बताया गया है कि Ashok Ke phool दो प्रकार के होते हैं, सफेद और लाल। फिर आर्य साहित्य की चर्चा करते हुए कहते हैं कि भरहुत, सांची, मथुरा आदि में प्राप्त यक्षिणी मूर्तियों की गठन और बनावट देखने से यह स्पष्ट हो जाता है कि ये जातियां पहाड़ी थीं। हिमालय का देश ही गंधर्व, यक्ष और अप्सराओं की निवास भूमि है। इनका समाज संभवतः उस स्तर पर था जिसे आजकल के पंडित पुनालुअन सोसाइटी कहते हैं, शायद इससे भी अधिक आदिम। परंतु वे नाच गान में कुशल थे। यक्ष तो धनी भी थे। वे लोग वानरों और भालुओं की भांति कृषि पूर्व स्थिति में भी नहीं थे और राक्षसों और असुरों की भांति व्यापार वाणिज्य वाली स्थिति में भी नहीं। वे मणियों और रत्नों का संधान जानते थे, पृथ्वी के नीचे गड़ी हुई निधियों की जानकारी रखते थे और अनायास धनी हो जाते थे। संभवतः इसी कारण उनमें विलासिता की मात्रा अधिक थी। परवर्ती काल में यह बहुत सुखी मानी जाती थी। यक्ष और गंधर्व एक ही श्रेणी के थे, परंतु आर्थिक स्थिति दोनों की थोड़ी भिन्न थी। किस प्रकार कंदर्प देवता को अपनी गंधर्व सेना के साथ इंद्र का मुसाहिब बनना पड़ा, वह मनोरंजक कथा है। आगे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने जिन तथ्यों को रखा है, जिन बातों को कहा है, उसे हमने अपने बिंदु Ashok Ke phool का महत्व और पूजा में रखा है। इसमें मदनोत्सव के नाम से पूजा होती थी, इन तथ्यों को वह उजागर कर रहे हैं और कहते हैं कि अशोक वृक्ष की पूजा इन्हीं गंधर्वों और यक्षों की देन है। असल पूजा अशोक की नहीं बल्कि उसके अधिष्ठाता कंदर्प देवता की होती थी। इसे मदनोत्सव कहते थे। महाराज भोज के सरस्वती कंठाभरण से जान पड़ता है कि यह उत्सव त्रयोदशी के दिन होता था। मालविकाग्निमित्र और रत्नावली में इस उत्सव का बड़ा सरस मनोहर वर्णन मिलता है। इसी में आगे हजारी प्रसाद द्विवेदी कहना चाहते हैं, यह उत्सव एक मादक उत्सव है। भारतवर्ष का स्वर्ण युग इस पुष्प के प्रत्येक पल में लहरा रहा है। आगे जो हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं उसको मैंने आज के समाज में Ashok Ke phool की स्थिति बिंदु के अंतर्गत रखा है। इसमें हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का कहना है कि दुनिया बड़ी भुलक्कड़ है, केवल उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ सधता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। शायद अशोक से उसका स्वार्थ नहीं सधा, क्यों उसे वह याद रखती? सारा संसार स्वार्थ का खड़ा ही तो है। फिर आगे कहते हैं, संतान कामिनियों को गंधर्वों से अधिक शक्तिशाली देवताओं का वरदान मिलने लगा। पीरों ने, भूत भैरवों ने, काली दुर्गा ने यक्षों की इज्जत घटा दी। दुनिया अपने रास्ते चली गई, अशोक पीछे छूट गया।
सभ्यता और संस्कृति का मोह क्षण भर बाधा उपस्थित करता है। धर्माचार का संस्कार थोड़ी देर तक इस धारा से टक्कर लेता है, पर इस दुर्दम धारा में सब कुछ बह जाते हैं। कालिदास जैसे कल्प कवि ने अशोक के पुष्प को ही नहीं, किस लय को भी मदमत्त करने वाला बताया था। अवश्य ही शर्त यह थी कि वह दयिता यानी कि प्रिया के कानों में झूम रहा हो, परंतु शाखाओं में लंबित वायु लुलित किसलयों में भी मादकता है। मेरी नस नस से आज करुण उल्लास की झंझा उत्थित हो रही है। मैं सचमुच उदास हूँ। आगे कहते हैं कि सम्राटों सामंतों ने जिस आचार निष्ठा का इतना मोहक और मादक रूप दिया था वह लुप्त हो गई। धर्माचार्यों ने जिस ज्ञान और वैराग्य का इतना महार्घ समझा था वह लुप्त हो गया। मध्य युग के मुसलमान रईसों के अनुकरण पर जो रस राशि उमड़ी थी वह वाष्प की भांति उड़ गई। क्या यह मध्य युग के कंकाल में लिखा हुआ व्यवसायिक युग का कोमल ऐसे ही बना रहेगा? महाकाल के प्रत्येक पदाघात में धरती धसकेगी, उसके कुंठ नृत्य की प्रत्येक चारिका कुछ न कुछ लपेट कर ले जाएगी। सब बदलेगा, सब विकृत होगा, सब नवीन होगा। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद वैरागियों की पलटन खड़ी की थी। असल में मार मदन का ही नामनांतर है। कैसा मधुर और मोहक साहित्य उन्होंने दिया, पर न जाने कब यक्षों के वज्रपाणि नामक देवता इस वैराग्य प्रवण धर्म में घुसे और बोधिसत्व के शिरोमणि बन गए। फिर वज्रायन का अपूर्व धर्म मार्ग प्रचलित हुआ। त्रिरत्नों में मदन देवता ने आसन पाया। वह एक अजीब आंधी थी। बौद्ध बह गए, शैव बह गए, शाक्त बह गए। काव्य और शिल्प के मोहक अशोक ने अभिचार में सहायता दी। मैं अचरज से इस योग और भोग के मिलन लीला को देख रहा हूँ। ग्रह भी क्या जीवनी शक्ति का दुर्दम अभियान था। कौन बताएगा कि कितने विध्वंस के बाद इस अपूर्व धर्मत की सृष्टि हुई थी। अशोक स्तबक का हर फूल और हर दल इस विचित्र परिणति का परंपरा ढोए आ रहा है। कैसा झबरा सा गुल्म है। इसी में अंततः हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि अशोक का फूल तो उसी मस्ती में हंस रहा है, पुराने चित्त से इसका देखने वाला उदास होता है। वह अपने को पंडित समझता है। पंडिताई भी एक बोझ है, जितना ही भारी होती है उतनी ही तेजी से डुबाती है। जब वह जीवन का अंग बन जाती है तो सहज हो जाती है, तब वह बोझ नहीं रहती।
वह उस अवस्था में उदास भी नहीं करती। कहाँ अशोक का कुछ भी तो नहीं बिगड़ा है, कितनी मस्ती में झूम रहा है। Ashok Ke phool का सारांश खत्म हुआ। हमने कोशिश यह किया है कि जो चीज़ें हैं उनको थोड़ा सा अपना बना करके और उसमें से मूल मूल चीज़ों को आपके समक्ष प्रस्तुत किया जाए, और हमने वह यहाँ पर किया। अब हम साहित्यिक समीक्षा के हिसाब से आगे अगर बढ़ें तो आइए इसके भाषा शैली को देखते हैं। इस निबंध का दृष्टिकोण भारतीय है। इसमें यत्र तत्र व्यंग के दर्शन होते हैं। लोकोक्तियों, सूक्तियों एवं मुहावरों का भी प्रयोग हुआ है। भाषा गंभीर होते हुए भी आसान है, यानी समझने की दृष्टि से। व्यवहारिकता और स्वाभाविकता उनकी भाषा की विशेषता है। इस निबंध की शैली, लेखन शैली स्वाभाविक, व्यवहारिक, प्रभावक, व्यंजनात्मक एवं भाव व्यंजक है। इसमें विचारों की प्रधानता भी है। कोमलकांत पदावली का भी प्रयोग हुआ है और कई जगहों पे संस्कृत निष्ठ पदावलियों का भी प्रयोग हुआ है, जैसे सुंदरपुर, रंजीत, किसलयो, कुसुम, कुमकुम, अरविंद, पुष्प संभार, धर्मिता, कंदर्प और लोक भाषा का भी प्रयोग इन्होंने किया, जैसे भुलक्कड़, अखाड़ा, मस्ती और विदेशी भाषा का भी है, जिसमें अंग्रेजी का भी पूना लूजन सोसाइटी की चर्चा कर रहे हैं वो वो भी है। यह निबंध वार्तालाप पद्धति में उन्होंने लिखा है। खंडन और मंडन की प्रवृत्ति भी यहाँ दिखाई देती है। भाषा में कई जगहों पर अलंकारिता भी है। द्विवेदी जी का अध्ययन क्षेत्र विशाल है, इसलिए उनकी भाषा में कई भाषाओं जैसे संस्कृत, अपभ्रंश, अंग्रेजी, उर्दू के शब्द आदि का समावेश हुआ है। भाषा के प्रति द्विवेदी जी अति संवेदनशील दिखाई पड़ते हैं। बड़े सजग रूप में वे भाषा का प्रयोग करते हैं। यही कारण है कि उनके निबंध में भाषा में न तो अस्त व्यस्तता देखी जा सकती है और न ही बिखराव। भाषा को वो गद्य की कसौटी मानते हैं, कारण कि इसके माध्यम से ही जन समाज तक कृतिकार का संदेश संप्रेषित होता है। तो साथियों, यहाँ पे साहित्यिक समीक्षा भी समाप्त हुई। आइए अब चर्चा करते हैं इस पाठ से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों और उनको लिखने के तरीकों पर। साथियों, हमने साहित्यिक समीक्षा प्रस्तुत किया आपके समक्ष। साहित्यिक समीक्षा किस तरह से किया जाए, यह एक महत्वपूर्ण विचार मन में आता है और इसके लिए कई छात्र परेशान होते हैं कि साहित्यिक समीक्षा कैसे हो।
तो साहित्यिक समीक्षा निबंधों को लेकर के यह होती है कि उसके सारांश को पहले आप लिखिए जो आपको समझ में आता है। अगर बड़ा प्रश्न है, ज़्यादा नंबर का है, तो उसमें ज़्यादा मटेरियल लिखिए, ज़्यादा बातों को लिखिए, विस्तृत लिखिए और लास्ट में ले आकर के उसकी भाषा शैली की चर्चा कर लीजिए। हाँ, एक बात और कि प्रश्न लिखते समय कई लोग के दिमाग में ये होता है कि यहाँ पे हम पॉइंट वाइज लिखें, वह भी एक तरीका है, लेकिन मेरे हिसाब से यह बहुत पुराना तरीका है और मेरा अपना तरीका और मेरे साथ के कुछ साथियों का अपना तरीका यही है कि हम लोग इसे सारी बातों को पैराग्राफ चेंज करके लिखते रहते हैं। पैराग्राफ भी चेंज उन्हीं बिंदुओं को लेकर के होता है कि एक पैराग्राफ में एक बिंदु को हमने लेकर के बात रखी, दूसरे पैराग्राफ में दूसरे बिंदु को लेकर के रखेंगे और इससे यह कतई यह नहीं होता है कि एग्जाम में कोई भी साथी कम नंबर पाता है, ऐसा नहीं है और न ही कभी किसी ने नंबर कम पाया है। आप लिख सकते हैं, अगर आपको बिंदु नहीं याद है तो आप पैराग्राफ चेंज करके भी सारे बातों को लिख सकते हैं। यह समीक्षा भी है, सारांश भी है। और विशेषता की अगर बात किया जाए, इस निबंध की क्या विशेषताएं हैं, तो इस निबंध की विशेषता में भी आप इन्हीं में से चार पांच बिंदुओं को बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे Ashok Ke phool के इतिहास का वर्णन है, Ashok Ke phool के साथ ही चार फूलों की और चर्चा है, इसमें कालिदास की चर्चा है, उनके काव्य की चर्चा है, इसके अलावा वामन पुराण की चर्चा इन्होंने किया है, बौद्ध धर्म में Ashok Ke phool का महत्व को भी उजागर उन्होंने किया है और साथ ही साथ हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अपनी चिंता को भी व्यक्त किया है और आज के समाज में Ashok Ke phool को लेकर के अपनी बातों को रखा है। इस तरह से कई बिंदुओं को भी आप बना सकते हैं, यह उनकी विशेषता में भी आ सकता है। संक्षिप्त अगर पॉइंट वाइज आप लिखना चाहते हैं तो वैसे भी कर सकते हैं। और मैंने चार बिंदु तो पूरे पाठ को बांट दिया है, इन्हीं चार बिंदुओं को लेकर के हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने निबंध को लिखा है और आगे उन्होंने जो भी अपनी इच्छाएं हैं उसको व्यक्त किया है। तो परीक्षा के हिसाब से भी हमने बताया है। आप पुनः मैं आपसे आग्रह करूंगा कि परीक्षा को लेकर के अगर आप तैयारी करते हैं, उसमें लिखना है तो मैंने जो सार बताया है उस सार को ध्यान से याद कर लीजिए, उसमें बातों को समझ लीजिए, आराम से सुनिए। एक बार में चीज़ें नहीं समझ में आएंगी। निबंध थोड़ा जटिल होते हैं, उसमें एक एक लाइन का अर्थ होता है, जिसके कारण वह किसी को ज़्यादा कठिन लगता है, लेकिन ऐसा कठिन नहीं है। उसको कहानी के तौर पे याद कर लीजिए, घटनाओं को दिमाग में बैठा लीजिए, जिन घटनाओं को निबंधकारों ने चर्चा किया है अथवा इस निबंध में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने चर्चा किया, और इन्हीं बातों को परीक्षा में लिख दीजिए, कहीं से कोई नंबर कम नहीं आने हैं। और लास्ट में निष्कर्ष डाल दीजिए। और आइए अब हम इसके निष्कर्ष की चर्चा करते हैं।
AshokKephool द्विवेदी जी का एक उत्कृष्ट निबंध है जो व्यक्ति व्यंजक निबंध के गुणों से मंडित है। इसमें द्विवेदी जी ने Ashok Ke phool के इतिहास पर विचार किया है तथा साथ ही कंदर्प देवता से संबंध जोड़कर इसे आर्येतर सभ्यता की देन बताया है। इसी प्रसंग में विद्वान लेखक ने यह भी घोषित किया है कि यह फूल सोम की ही भांति भारतीयों को गंधर्व की देन है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह प्रस्तुति पसंद आई होगी और अगर आपको यह प्रस्तुति पसंद आई है तो आप इस video को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। साथ ही अगर कोई आपके सुझाव हैं तो आप हमें वह कमेंट करके भी दे सकते हैं। और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। साथ में बगल में जो बेल का आइकॉन बना हुआ है, घंटा का निशान बना हुआ है, उसे भी दबा लें, जिससे कि हमारी तरफ से कोई भी video अपलोड हो तो आपको ससमय सूचना मिल सके। तो साथियों, फिर हम मिलेंगे किसी नए बिंदु पर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंदी, जय भारत।